तो दोस्तों, रिमझिम बारिश का मौसम हो और पकोड़े ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही हेल्दी और टेस्टी पकौड़ा। ये पकौड़ा बनाना बहुत ही आसान है, बिना किसी तामझाम के बन जाता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो देर किस बात की शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ pyaj और चौलाई साग का पकौड़ा। मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए बनाते हैं चौलाई साग का पकौड़ा। इस पकौड़े को बनाने के लिए मैंने लिया है चौलाई साग एक पंच। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके का होता है, आपको मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ। अब हम इसके डंठल को इस तरीके से सबसे पहले कट कर लेते हैं। इसका डंठल वैसे तो बहुत नरम होता है, लेकिन पकौड़ों के लिए डंठल को निकाल लेंगे तो पकौड़े अच्छे बनेंगे। अब हम इसे इस तरीके से जो घास वगैरह है सारा निकाल देंगे, आप देख पा रहे होंगे। और ये जो पत्तियां हैं और नरम जो डंठल आगे के हिस्से का है उसे हम तोड़ के निकाल लेंगे। ये देखिए डंठल बहुत ही नरम है, मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ। आप साग बनाइएगा तो डंठल को जरूर डाल दीजिएगा, वो अच्छे से गल जाता है। ये देखिए इस तरीके से सारी पत्तियों को हमने निकाल लिया है, साग को अच्छे से साफ किया है और अब इसे रख लेंगे एक प्लेट में। ये देखिए मैंने स्ट्रेनर पे इसे रख लिया है और इसे बहुत अच्छे से तीन चार पानी से हम धोएंगे, क्योंकि बरसात का मौसम है दोस्तों, इस पे मिट्टी वगैरह लगी रहती है, कीड़े रहते हैं, तो अच्छे से धो लेंगे तो अच्छा रहेगा। यहाँ पे देखिए मैंने बहुत अच्छे से धो लिया है और इसे रख दिया है चॉपिंग बोर्ड पे। बस इसे बहुत महीन काटने की भी जरूरत नहीं है, फटाफट कट करिए, जैसे भी कट कर सकते हैं कट कर लीजिएगा, क्योंकि ये आपस में गल जाता है बहुत जल्दी, तो इसे बहुत ज़्यादा बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है। मैं हाथों में इस तरीके से दबा लूँगी और बस नाइफ से फटाफट कट करते जाएंगे। दोस्तों पकोड़े तो कई तरह के बनते हैं, आलू के, pyaj के, बहुत सारी चीज़ों के पकोड़े आपने खाए होंगे और बनाए भी होंगे, पर एक बार मेरे कहने से चौलाई साग का पकौड़ा बना के देखिएगा, बार बार आपका बनाने का मन करेगा। तो ये देखिए इस तरीके से बातों ही बातों में मैंने यहाँ पे साग को कर लिया है कट। ये देखिए अब बीच में एक आध बार नाइफ घुमा देंगे ताकि जो भी बड़ा है यानी बड़ी साग की पत्तियां रह गई हैं वो इस तरीके से करने से कट जाए। तो ये देखिए सारा हमने कट करके तैयार कर लिया। अब इसे डालेंगे एक मिक्सिंग बाउल में, क्योंकि अब हमें पकौड़े बनाने का प्रोसेस शुरू कर देना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे मिक्सिंग बाउल में इस साग को डाल दिया है। पकौड़ा जितना ज़्यादा बनाना हो साग की क्वांटिटी उतनी ज़्यादा रखिएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा पकौड़ा बनाना चाह रहे हैं तो दो बंच ले लीजिएगा चौलाई साग का। और यहाँ पे बड़े साइज़ की एक pyaj ली थी मैंने, उसे इस तरीके से लंबे स्लाइस में दोस्तों कट करके रखा है। हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे ताकि इसकी जो स्लाइस है वो अलग-अलग हो जाए। पकौड़ों में जब स्लाइस अलग-अलग हो जाती है तो पकौड़े अच्छे बनते हैं। तो pyaj को आप देख पा रहे होंगे मैं हाथों से ही इस तरीके से क्रश कर ले रही हूँ। यहाँ पे हमने pyaj डाली है, pyaj का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, pyaj तो जरूर ही डालिएगा। आलू को आप डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं।
स्किप कर दीजिएगा अगर आलू नहीं खाना पसंद करते हैं तो। मैंने छोटे पीसों में आलू को कट करके रखा था पानी में डाल के, फिर पानी निकाल के आलू को डाल दिया है। हरी मिर्च बारीक कटी हुई मैंने तीन चार डाली है। उसके बाद अदरक और लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे इसे चटपटा बनाने के लिए, और ये बेसन हम डाल देंगे इसमें। तो पहले मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक कप बेसन, ज़रूरत होगी तो और बेसन का यूज़ करेंगे। बेसन डालने के बाद अब हम डालेंगे क्रश की हुई धनिया। ये साबुत धनिया है, इसे हमने थोड़ा सा इमाम दस्ते में डाल के क्रश कर लिया है। उसके बाद डालेंगे अजवाइन हाफ टी स्पून, इसे हाथों पर रब करके डालेंगे, इससे अजवाइन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। बेसन में अजवाइन जरूर डालिएगा पकौड़ों में, क्योंकि पकौड़ों को पचाने में आसानी होती है अजवाइन से, गैस वगैरह नहीं बनती। उसके बाद हम हल्दी पाउडर डालेंगे और अब डाल देंगे नमक। इसे डालने के बाद अब हम अचार का मसाला डालेंगे। ये ऑप्शनल है दोस्तों, इसके जगह पे नींबू का रस, अमचूर पाउडर कुछ भी आप डाल सकते हैं, लेकिन अचार का मसाला अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा स्वाद आता है उसको। यहाँ पे भरमा मिर्च का मसाला था हमारे पास तो मैंने थोड़ा सा इसे डाल दिया है। अब पहले सारे को अच्छे से मिला लेंगे। बेसन कम लग रहा था तो हाफ कप बेसन हम और यूज़ करेंगे। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, दो से तीन चम्मच, और फिर से सारी चीज़ों को अच्छे से इस तरीके से मिलाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मिला लेते हैं। और यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। आप इस तरीके से उठाइए और हाथों में इस तरीके से करिए और गर्मा गर्म तेल में इन पकौड़ों को डाल दीजिए। बस इसी प्रोसेस से सारे पकौड़ों को आपको तलना है। पकौड़ों की साइज़ आप अपने हिसाब से रखिएगा, बहुत ज़्यादा बड़े पकौड़े मत करिएगा, जब बहुत बड़े हो जाते हैं तो क्रिस्पी नहीं बनते। तो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ के पकौड़े बनाए हैं, ये देखिए इस तरीके से डाल देंगे, तुरंत नहीं पलटेंगे, बस थोड़ी देर तक रुकेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने जितना इस कढ़ाई में आ गया है पकौड़ों को डाल दिया है और थोड़ी देर के बाद ही देखिए पकौड़े इस तरीके से फ्राई हो गए हैं। अब अलट पलट के दोनों साइडों से गैस की मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे ताकि ये क्रिस्पी भी बने। ये देखिए इस तरीके से फ्राई कर लीजिएगा। अब इस बारिश के मौसम में इस तरह के पकौड़े मिल जाएं और गर्मा गर्म चाय मिल जाए तो क्या कहने। तो अब अपने दोस्तों को घर में बुलाइए और इस तरह के पकौड़े बना के खिलाइए, सब खुश हो जाएंगे। ये देखिए बातों ही बातों में मैंने पकौड़ों को फ्राई कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और कलर भी बहुत प्यारा आया है पकौड़ों का। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं हम। इस तरीके से इसे निकाल लेंगे और रखेंगे स्टेनर पे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो दोबारा से कढ़ाई में गिर जाए। मैंने पकौड़ों को तलने के लिए दोस्तों सरसों के तेल का यूज़ किया है, क्योंकि पकौड़े, सब्जियां, ये सारी चीज़ें सरसों के तेल में बहुत स्वादिष्ट बनती हैं। आप सरसों का तेल नहीं यूज़ कर सकते हैं तो जो भी तेल आपके पास है उससे आप पकौड़ों को बना लीजिएगा।
और यहाँ पे देखिए गर्मा गर्म क्रिस्पी कुरकुरे से पकोड़े बनके तैयार हैं। और सेम प्रोसेस से मैंने अगला बैच भी तैयार कर लिया है। तो करते हैं गर्मा गर्म सर्व। और मैंने सर्व किया है टोमेटो केचप और धनिया पुदीने की चटनी के साथ। और ये देखिए तोड़ के भी दिखा देते हैं, अंदर से बहुत अच्छे से हो गए हैं। मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।